अरे बिटा लगता है मेरा ATM कार्ड खराब हो गया है खराब हो गया है? हाँ बिटा योगे फल है जो खराब हो जाएगा फल तो नहीं है ठीक से यूज नहीं किया होगा ठीक से यूज नहीं किया होगा साथ में चलते है बैठिए समाल के चलाना बिटा देखो इसको इस तरह से अंदर डाला और फिर निकाल लिया उसके बाद क्या किया उसके बाद पिन नमबर डाला बिटा एंटर कीजिए चार छे चार आठ रंगे स्वामी कौन है अपने बाप को निया जानता तो बताईए क्या करना है अमाउंट डाला है विटा वाँच हजार एंटर टीजिए पाँच पचास पांचव पांच हजार अइंशफिशेंट बैलेंस यही यही बोलती है मैडम बारपर ज़रा काड देना आठो चार छे चार आठ अरे उस वक्त ऐसी एक पर्चे निकली है कहाना काड में खराबी है इसे बदलवा देते हैं चेक करके देना चाहिए था हट करते हैं लोग देखो बटा बैंक में जाकर पुछते हाँ हाँ चलो अखवास मशीन है तीन गंडे बाद एक्टिवेट हो जाएगा जाएगा सर बोलिये सर यह मेरे पापा है इनके अकाउंट से 10 लाख रुपे मिसिंग है सर यह क्या बात कर रहा बटा कार्ड खराब है यह कैसे हो सकता है पैसे गाइब हो गए एकाउंट से निकालने के बाद किसीने आपसे चिने किया नहीं-नी सर पैसे डिरेक्टली अकाउंट से गायब हो गए है अकाउंट से कैसे गायब हो सकते हैं अपना अकाउंट नमर देना 8747298472 एक मिनिट स्टेटमेंट चेक करने दो इन्होंने कहीं पर खर्च किये हैं ट्रणजक्शन चेक कर लिजे इसमें चो ट्रानजक्शन्स हैं उसमें से एक भी हमने नहीं किया है सर पैसे निकाले गया है सर आपी के अकाउंट से इसमेंजों इसमें אז मेरे पापा को इंटरनेत वगरा यूज करना नहीं आता हैं सर, किसी और को यूजर आइडिया पासवर्ड आपने दिया था? मैं ये सब नहीं जानता सर, 4648 ये दबाना है बस इतना ही जानता हूँ लाइफ में फर्स टाइम कार्ड यूज़ किया है ये बहुत ही सिक्यूर्ड सिस्टम है, आपके अलावा आपका एकाउंट और कोई इस्तमाल करी नहीं सकता सर, इन विड्रॉल्स के बारे में हमें कुछ नहीं पता था सर एक काम कीजिए, आप पुलीस सेशन जाकर कंप्रेंड डिखवाईए और एक F.I.R. कॉपी मुझे दीजिए, हमसे जो हेल्फ होगी हम करेंगे देखो बेटा, मैंने एक पैसा नहीं निकाला, वो आदमी एकदम सफेज जुट बोल रहा है बेटा अरे वो दुकान, वो दुकान कहां गई बेटा बाई साब, यहाँ पर एक स्टॉल था न, वो आदमी कहां चला गया इसने एक मैना पहले ही स्टॉल लगाया था, और दो दिन से गाया बेए बैंक का आदमी गह रहा था, पुलिस पर कंप्लेन करो जाकर पापा, आप ज़रा शान्त हो चाहिए, बस पकड़के घर चले जाहिए, मैं कुछ करता हूँ जैसा तों कहो बेटा आप इमन्यो, बोलो, सुनना, थोड़ी सी हेल्प चाहिए थी बताओ क्या बात है, अकाउंट से किसी ने पैसे निकाल लिये, अकाउंट से किसी ने पैसे निकाल लिये, हाँ यार, मैं एक अकाउंट नमबर देता हूँ, जरा उसका डीटेल्स निकालेगा प्लीज, कोशिच करता हूँ, अकाउंट नमबर बताओ, 00123, हाँ, 0123 482 121, ओके, यह क्या, यह अकाउंट तो ब्रजील में है, ब्रजील? हाँ, किसी कंप्यूटर डीलर का है, ठीक है, उस कंपनी का कॉंटाक नमबर देना, ठीक है, मैसेज करता हूँ, हाँ, भेज दे, पैसे गायब कैसे हो सकते हैं, कस्टोमर सर्विस के लिए एक दबाएं, एक ब्रजीलियन अकाउंटे मेजर, हमारे जुरिस्टिक्शन में नहीं आता, टेकनिकल अससिस्टिंस के लिए दू दबाएं, पुलिस के पास जाने से वग जाया होगा, उससे कोई फाइदा नहीं, कस पापा ACP है, उनसे मिलेंगे तो कोई रास्ता ज़रूर निकलाएगा, कस्टोमर स्विस में ओन करने के लिए दर से बात, अपनी जरॉख शॉप में साइबर सेंटर खोलने वाले थे, कम्प्यूटर्स खरीदने के लिए लोन लिया था, हाँ सर, इस स्टेटमेंट के हिसाब से, अमाउंट से कम्प्यूटर्स खरीदे गए, सर, बात यह है कि स्टेटमेंट के हिसाब से कोई ब्रजिलियन कंपनी है, जब वहाँ फोन किया, तो अजीब सा रेकॉर्डेड मेसेज मिला, कहीं से कोई मदद नहीं मिल रही है, इसलिए आपके पास आगे, ठीक है, कम्प् इसमें सबसे बड़े फ्रॉड तुम हो, तुमने गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स फोर्ज किये, यानि गवर्नमेंट के साथ चीटिंग किये, एक प्राइवेट बैंक को धोखा दिया है, और अब जूठी पुलिस कंप्लेइन लिखवाने आये हो, इन चार चार्जिस के अंडर, तुम जेल जा सकते हो, कम से कमे एक साल अंडर, चलेगा तुम्हें, अंकल, तुम ही सोचो बेटी, अगर एक अंजान आदमी तुम्हें लोन दिलाता है, तो उसे सारे परसनल डिटेल्स दे दोगी, नहीं दोगी न, देखो, तुम रती के साथ मेरे घर आये हो, इस तो किसी foreigner ने मुझे कॉल किया, उसने कहा, इनाम घर पर पहुंच जाएगा, बस एएरपोर्ट पर 5000 की कस्टम ब्यूटी भरो, उधार लेके मैंने पैसे जमा करवाए, फिर पता चला कस्टम आफिस एएरपोर्ट पे है ही नहीं, एक जटके में सारा पैसा चला गया, नहीं कोई नाम मिला, पैसे पैसे निकाल लिए, पैसे सुरक्षत रखने के लिए बैंक में डाले थे, लेकिन वहीं से चोरी हो गए, जितनी ATM सर्वर मशीन्स हैं, उनका एक स्विच होता है, एटीम में जाके, जब आप अपना पिन नमबर दबाते हो, उसके बाद आपका बैंकर स्विच ओपन क करके आपके डीडिल्स चेक करता है, उसी गैप में ये कमीने चोर छोटी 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 रकम को चुरा लेते हैं, हमें लगता है कि बैंक हमसे छोटे मुटे टेक्स चार्ज कर रही है, तो गाली दे के उसे भूल जाते हैं, पहले के जमाने में तो सिर्फ इनसान ठगे जात लेकिन आज तो कम्पीटर और मशीन को भी लूटा जा रहा है, इस देश को लूटने वले किसी और देश में छुपकर बैठे है, उन्हें नहीं पकड़ सकते, आप अपना काम करूं सर, आपको लूटने के लिए ताला नहीं तोड़ना पड़ता, एक छोटी सी इन्फरमिशन ही बहुत है बैंक लोन अप्लिकेशन पॉइंट टू बैंक आपसे कॉल करके एकाउंट डीटेल्स नहीं पूछ सकता अगर किसी ने लोन देने के लिए आपको कॉल किया तो आप अपना अकाउंट नंबर, ATM पिन, यहां तक की OTP, आधार काड सब उसको खुशी-खुशी सौंप देते हैं जब भी कोई अप्लिकेशन या सौफ्ट्वेर डाउनलोड या इंस्टॉल करते हैं तो आप हर एगरी पर टिक करते जाते हैं आपको फोन तो स्मार्ट है, पर आप स्टुपिड बन जाते हैं हर मोबाइल में कैमरा है, आपको यही लगता है पर हैकर्स के लिए तीसरी आँख बन जाती है बिना आपको पता लगे, आपकी प्राइवेट लाइफ हैकर्स के लिए डेटा बन जाती है बिग बॉस के शो की तरह है, ना बच सकते हैं, ना छुप सकते हैं, आपका Google Search History आपके सबकॉंशेस माइंड की तरह है, आप बड़े हुश्यारी से उसे डिलीट कर देते हैं, आप निश्चिंत हो जाते हैं, पर उनकी आज स्टोर हो जाता है, एक बात माननी होगी, दुनिया में कोई परफेक्ट नहीं है, वोट दीते समय आत्मा की आवाज सुने, कोई फ्री ओफर दे, तो दिमाग का इस्तिमाल करें, जाहें